हेलो मैं डॉक्टर पल्लवी नेचुरो थेरेपिस्ट प्रानवी हल्थ क्यार से बात करेंगे जैसे किसी किसी की नाभी ना ऊपर चली जाते या नीचे चली जाते नाभी हिल जाते तो उसको हम घर में ही अपने आप कैसे ठीक कर सकते हैं तो इस प्रोडेक्ट को बोलते हैं न कर सकते हैं तो इसको यूज कैसे करते तो चलिए देखते हैं तो अब हम यूज करेंगे यह नाभी पंप नाभी पंप हम कैसे यूज करते हैं तो उससे पहले हमारी जो नाभी होते हैं वह हमारे सरीर का आधार होता है अगर नाभी डिस्टब हो जाता है तो पूरा सरीर डि तो किते को जाता है तो नावी की तरफ सकते हैं तो हमारे कुछ भी का रहा है अब हम इसको घर पर रहके कैसे टीक कर सकते हैं यह जो नावी पर होता है ना इसको हम अपने मावी के बीचों जाएंटर में रखेंगे और इससे हम हवा भरेंगे फुश करेंगे ठीक है इस तरीके से अगर आपकी नाभी हिली भी होगी तो यह यहाँ पर सेट हो जाएगा नहीं तो यह ऐसे ही हट जाएगा मतलब इनके सरीर से यह ऐसे ही हट चुका है तो इनकी नाभी एकदम सेट होई है नाभी नहीं हिली भी होती तो यह इतनी ही देर में यहाँ पर सेट हो जाता है यह हिलता ही नहीं हमसे हटता ही नहीं जैसे यह अभी हट रहा है तो नाभी पंप की यह भी खासियत है अगर हम इ करने के बाहरना इसके लिए इतनी वह हतनी फिंहां जो नवे नहीं हट था विडियान अगर एनना करने करने अंक बाद है ओ उसल सबसी अज़ों मतलब आपके इन प्रेस्पों को इस तो भी नहीं अटेगा तो इस नावी पंप का यह सुवीद आए तो इससे आप गर बैटेए इसली अपनी नावी सेट कर सकते हैं मैं उमीद करती हूँ इस वीडियो में जितनी जानकारी दी गई है आपको समझ आ गई होगी अगर नहीं समझ आई है या कोई दिक्कत फेस करते हैं तो इसक्रीन पर दिये गए नंबर पर आपको वट्सप कर सकते हैं आपको जल्द ही उसका रिस्पोंस दिया जाएगा और अब मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए सलाम सस्रियकाल नमस्ते